अमेरिकी स्टेट कोलोराडो की सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित कर दिया है। अब डोनाल्ड ट्रंप का नाम कोलोराडो में होने वाले चुनाव के बैलेट पेपर पर नहीं दिखेगा, यानी कि रिपब्लिकन पार्टी के नेता अब ट्रंप को वोट नहीं दे पाएंगे। इसका सीधा सा असर 2024 में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में ट्रंप को मिलने वाले वोटों पर होगा। रिपोर्ट के अनुसार फैसला सिर्फ कोलोराडो राज्य में ही लागू होगा। इस फैसले में अपील बाकी है, इसलिए इसे 4 जनवरी तक होल्ड पर रखा गया है। कोर्ट ने ट्रंप को 6 जनवरी 2021 में हुई यूएस कैपिटल हिंसा के लिए जिम्मेदार माना है। वहीं ट्रंप का कहना है कि कोर्ट के इस फैसले में राष्ट्रपति बाइडन का हाथ है और वो इस फैसले को बदलने के लिए अमेरिका के मुख्य सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे।